तो बढ़िया होगे तो आज की इस वीडियो में हम ड्रौ करने वाले हैं एक और नया स्केच जो की अब से कुमार जाटब का है एंड गाइस वह एक सायर है तो आज हम उनका स्केच ड्रौ करने वाले हैं आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज यह तो यह वीडियों के गुंगो की भीड में अकेला चिलाता रहूंगा और बाबा साहिब का नाम लेता देखा कर घूरोगे न तो याद रखना के बेखौफ नज्रे मिलाता रहूंगा यह समझें अभाब पारा जैवीव कि धमकियों से ना ड़नाया करो हम बाबा साहिब के बच्चे हैं उद्ध को मानते हैं पर भी में कोरे गाउं का इतिहास हमारा है हमारा जैवीम के किसी का गुलाम बन कर जीने की आदत नहीं है हमारी हम बाबा साहिब के बच्चे हैं अपनी रियासत खुद बनाएंगे जैवीम के उकात में रहना बेटा ज्यादा फाल तु सुनेंगे नहीं के उकात में रहना बेटा ज्यादा फाल तु सुनेंगे नहीं और कमेंटों में उल्टा सिधा बोलने वालो याद रखना हम बाबा साहिब के बच्चे हैं थपड़ मारते चले जाएंगे बेटा किनेंगे नहीं जैवीम के हम अमबेटगर वादी है बेटा के हम अमबेटगर वादी है बेटा हालात पक्ष में हो या भी पक्ष में सूर में मैदान नहीं चोड़ दे जैवीम के सभी धान विरोधी सुलवे के तूफान चल पड़ा है आब आंधियों के बस की बात नहीं और जो सभी धान को मिटा दे के और जो सभी धान को मिटा दे इतना किसी की उगात नहीं जैवीम बाबा साहिब ने जिसके लिए किया अगर वो बाबा साहिब का भक्त नहीं तो ना मा का उसने दूद पिया और अपने बाप का उसमे रख्त नहीं ज्यमीन किसी ने मुझे बोला कौन एंभेट कर तो सुलवे हमारा मां सम्मान सभी मां एंभेट कर हमारा जीवन एंभेट कर हमारी बिचार धारा हैं अगर हम ठीक हैं तो हमारा स्वार जैवीब के OBC को अलेक्षन मिले हम समर्थन करते हैं 85% बहुजोलों की तादाद है इसका समर्थन करने पर भुपाल में अजाज को कैद करने चले है जोडता हुआ बाज है अरे इस बार गलत आदमी से पंगा लियो मामा शिवराज इस बार गलत आदमी से पंगा लियो मामा शिवराज ये तो पहचाने होते हैं कौन भारत के नंबर वन जेल तिहार जिसका कुछ नहीं बिगाड़ पाई वो चंदर शेखर आजाद है जैवीब ना सिंदिगी की खुशी ना मौत परगम जैवीब के बंदूग की गोली रुख सकती है पर जैवीब की बोली नहीं इतनी आसानी से डूप जाए हम वो कश्ती नहीं और कुछ लोग कहते हैं के तुझे घेर के मारेंगे के कुछ लोग कहते हैं के तुझे घेर के मारेंगे तो सुननो वे, हम बाबा साहिब के शेर हैं, अकेले मारना तुम्हारे बस्ती भी नहीं जैवीम, के छोटी सी चिंगारी सही, पर एक नए परी वर्तन का अगाज हूँ और मैं खामोश रहूं भी तो किसलिए, के मैं खामोश रहूं भी तो किसलिए बाबा साइब के मिशन गी एक भूलन दावाज हूँ